स्वागत है आपका आपके अपने चैनल ADITYA MOTORIDE में। और आज हम बात कर रहे हैं एक ऐसी बाइक के बारे में जिसके लुक्स और डिज़ाइन को बहुत पसंद किया जाता है। और ये जो बाइक है जिस कैटेगरी में आती है वो जो कैटेगरी है वो अभी इंडिया में काफ़ी फेमस चल रही है क्योंकि इसको बहुत लोग पसंद करते हैं। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं रेट्रो बाइक्स के बारे में, क्योंकि ये जो बाइक्स हैं ये देखने में एकदम क्लासी सी लगती है और इनका जो रोड प्रेजेंस है वो भी बहुत ही बेहतरीन निकल कर आता है। और इन बाइक्स की खासियत ये होती है कि अगर आपकी हाइट छोटी है तो भी आप इन बाइक को आराम से चला लोगे, अगर आपकी हाइट लंबी है तो भी आप आराम से कंफर्टेबल होकर इस बाइक को राइड कर सकते हो। तो आज मैं आपको जिस बाइक के बारे में बताने जा रहा हूँ उसका लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं, जिसका नाम है Honda CB 150 R। जी हाँ दोस्तों, ये बाइक रेट्रो में आती है, लेकिन रेट्रो के साथ ही साथ ये बाइक थोड़ी सी स्पोर्टी भी दिखती है, तो इसका जो रोड प्रेजेंस है वो नेकेड स्ट्रीट फाइटर में भी आ जाता है। बात कर लेते हैं इस बाइक के लुक्स के बारे में। तो इस बाइक का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है। इस बाइक की जो हैंडल पोजिशनिंग है वो एकदम अपराइट है, तो आपको चलाने में किसी भी तरह का बैक पेन नहीं आएगा, आप एकदम तनकर बाइक को चलाओगे। यहाँ पर आपको जो सीट्स है वो स्प्लिट में मिलती है, तो आप दो लोग आराम से कंफर्टेबल होकर इसमें ट्रैवल कर लोगे। बात कर लेते हैं बाइक के इलेक्ट्रिकल्स के बारे में। तो सामने आपको राउंड शेप में एलईडी हेडलाइट्स मिलती है। यहाँ पर दोस्तों जो एलईडी हेडलाइट्स होती है ना, उनकी जो विजिबिलिटी होती है वो हेलोजन हेडलैम्प्स के मुकाबले बहुत ही तगड़ी होती है। तो यहाँ पर आपको जो रोड विजिबिलिटी है नाइट में या फिर और दूसरी सिचुएशन में वो एलईडी हेडलाइट ज़्यादा अच्छी ऑफर कर देती है। वहीं पीछे आपको एलईडी टेल लाइट मिलेगी जिसकी जो विजिबिलिटी है वो बहुत ही अच्छी है और इसमें आपको एलईडी इंडिकेटर्स अवेलेबल करवा दिए जाने वाले हैं। किसी भी तरह का कॉस्ट कटिंग यहाँ पर होंडा कंपनी नहीं करने वाला है। ऐसा नहीं होगा कि आपको बल्ब इंडिकेटर मिल जाएंगे, बिल्कुल नहीं। आपको इस बाइक में एलईडी इंडिकेटर्स ही मिलने वाले हैं। और जो पीछे का टेल टाइडी है वो भी आपको यहाँ पर लंबा सा मिलता है, तो किसी भी तरह का मड वगैरह भी उड़कर नहीं आएगा। बाइक का लुक्स जो है वो बहुत ही बेहतरीन है। इंजन के पास आपको एक काउल मिलता है जो बाइक के लुक्स को एकदम स्पोर्टी बनाता है और देखने में एक अच्छा अपीयरेंस दे देता है। बाइक के इंजन की बात करें तो बाइक में आपको मिलेगा 149 सीसी का single cylinder liquid cooled BS6 compliant engine, जिसमें आपको 20 bhp की पावर और 15 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा और जो नंबर ऑफ गियर्स हैं वो यहाँ पर आपको 6 मिल जाने वाले हैं। दोस्तों होंडा का जो इंजन होता है ना वो बहुत रिलायबल और रिफाइन होता है, तो उसको चलाने का भी आपको एक अलग ही मज़ा आ जाने वाला है। बात कर लेते हैं कितना माइलेज आपको ये इंजन निकाल कर दे देगा, तो आप आराम से 45 से 50 kmpl तक का माइलेज इस बाइक से निकाल लोगे। बाइक के सस्पेंशंस की बात करें तो सामने आपको यूएसडी फोक सस्पेंशन मिलेगा। ऐसा नहीं होगा कि कॉस्ट कटिंग कर दी जाएगी और आपको टेलीस्कोपिक मिल जाएगा, बिल्कुल नहीं। बाइक में आपको फ्रंट में यूएसडी फोक सस्पेंशन ही मिलेगा और पीछे आपको मोनोशॉक एब्जॉर्बर सस्पेंशन मिल जाने वाला है। बाइक में आपको फुली डिजिटल इंस्ट्रूमेंट कंसोल मिलेगा जिसमें आप ब्लूटूथ कनेक्टिविटी जैसे फीचर को भी यूज़ कर सकते हो और जो इसका इंस्ट्रूमेंट कंसोल है वो भी देखने में बहुत ही तगड़ा लगता है। बहुत ही अच्छे फीचर्स आपको प्राइस के हिसाब से इस बाइक में मिल जाने वाले हैं। अगर बात कर लेते हैं बाइक के व्हील्स की, तो दोनों ही व्हील्स आपको 17 इंचेस के मिलते हैं। सामने आपको मिलेगा 110 सेक्शन 70 का टायर और पीछे आपको मिलेगा 150 सेक्शन 60 का टायर। अगर डिस्क ब्रेक की बात करें तो सामने आपको 296 mm का डिस्क ब्रेक मिलेगा और पीछे आपको 220 mm का डिस्क ब्रेक मिलने वाला है। तो यहाँ पर जो ब्रेकिंग है वो इस बाइक में तगड़ी ही होने वाली है और अगर और ब्रेकिंग को बढ़ाया जाए तो इस बाइक में आपको डुअल चैनल एबीएस भी मिल जाएगा। तो जो स्किड वगैरह होने के चांसेस है वो आपको इस बाइक में कम मिलेंगे और इसमें आपको अंडर बेली एग्जॉस्ट मिलने वाला है। देखा जाए तो बाइक का जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है। अब अगर बात कर लेते हैं कि ये बाइक कब तक भारतीय बाजार में लॉन्च हो जाएगी तो नवंबर एंड या फिर दिसंबर स्टार्टिंग में ये बाइक कंफर्म भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। और इस बाइक की जो प्राइसिंग रहेगी वो रहेगी around one lakh forty thousand rupees. जी हाँ दोस्तों, एक लाख चालीस हज़ार रुपये से ये बाइक भारतीय बाजार में आने वाली है। तो आप कमेंट करके ज़रूर बताना कि अगर ये बाइक भारतीय बाज़ार में आती है तो क्या आप इसको लेना पसंद करोगे कि नहीं। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो उसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसे ही वीडियोज़ लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.